नमस्कार दोस्तों मैं कुल देप कुमार अपने YouTube चैनल Quick Techno Solutions में आपका फिर से स्वागत करता हूँ जैसा कि अपने पहले वीडियो में मैं आपको Computer History और Generations of Computer के बारे में अल्रेडी बता चुका हूँ और मैंने आपको यह भी बोला था अपने फस्ट वीडियो में कि सेकेंड वीडियो में मैं आपको Basic Computer Fundamental और Parts of Computers की जानकारी हिंदी में अपने वीडियो के माध्यम से आपको डिटेल में दूंगा तो दोस्तों हाजिर हूँ मैं आपके सामने अपना दूसरा और Computer Fundamental के उपर वीडियो लेके तो दोस्तों सबसे पहले Computer Fundamental में हम जानते हैं कि Computer आखिर है क्या Computer को हम कैसे परिभाशित करेंगे उसकी परिभाशा क्या है और वो कैसे काम करता है तो सबसे पहले इसमें दोस्तों Computer एक Electronic Machine है जो निर्देशों के नियंत्रंग में डाटा पर प्रोसेस कर पर Computer is a Electronic Machine जो निर्देशों के बतलब जैसा हम किसी को निर्देश देते हैं किसी को इंस्टेक्शन देते हैं और वो नियंत्रंग में डाटा पर प्रोसेस करके परिगाम को रिजल्ट को हमारे सामने प्रस्तुत करता है उसको हम Computer कहते हैं Computer में डाटा स्वीकार करने के लिए Input डिवाइस होती है जबकि परिगाम यानि रिजल्ट को शो करने के लिए Output डिवाइस होती है प्रोसेसिंग का कार जिस डिवाइस में होता है उसे CPU कहते हैं Computer एक Electronic युद्ती है जो गविती गवनाकर यानि Mathematical, Mathematical Calculation कर सकती है एवं तार्किक फैसले ले सकती है इसके आग N-P-U-T-E-R इसको मैंने अपने हिसाब से एक परिभाशा दी है इसको एक नाम दिया है सभी लेटर्स को तो यह आप देख सकते हैं और यह बहुत ही useful है जैसे सबसे पहले C for commonly, O for operated, M for machine, P for particularly, U for used for, T for trade, E for education, and R for research commonly means सामान रूप से, operated means काम में आने वाली, machine means machine, particularly जो विशेस रूप से, used for means काम में आती है, trade यानि की व्यापार में, education यानि की सिख्षा में, और research यानि की अनुसंधान में तो दोस्तों, computer शब्द का एक वास्तविक रूप जो आपके सामने हिंदी में, जो उसकी एक परिवासा आती है, वो इस तरह से होगी हिंदी में, सामाने रूप से, काम में आने वाली मशीन, जो विशेस रूप से, काम में आती है, व्यापार में, सिख्षा में, और अनुसंधन कार्यों में, तो ये एक bifurcation of computer की नेम का है, इसके आगे दोस्तों, एक computer के उपर एक संशित परिशे, या उसकी विशेस्ता मैं आपको और चाहूंगा, जैसे आधनी की युग में, विध्यान की मतद से computer ने कई महातपूर अविश्कार किये हैं, computer इन में से एक प्रमुकविश्कार है, यहां आदमी के दिमाग की तरह कार करता है, जैसे कि हम लोग, आप और हम जैसे सूचते हैं, जैसे काम करते हैं, computer भी बिलकु observe करके ही इस device का मिरिमाग किया है, electronic device का, इसमें देश दुनिया की सभी आवस्यक जानकारियां भरी होती है, इन जानकारियों को computer याद रखता है, तथा मागे जाने पर, यानि जब भी हमको जरूरत होती है, तो computer हमको वो जानकारियां परदरसित, यानि शो कर देता है, computer के अविशकार के परदेगाम सोरूप दुनिया में करांती आ गई है, इस सभी कारयाले, office, government, sectors में इसका प्रयोग दिन प्रति दिन भगता ही जा रहा है, लगबग सभी जगे हो रहा है, रेल और हवाई यातरा के टिक्टों में या बहुत ही important role निभाता है, computer सूचना करां must यानि compulsory कर दी गई है, व्यापार और उद्योग में इसके उप्योग के बिना अब काम चली ही नहीं सकता, computer आज की एक आवश्यक वस्तू बन गई है, इसके आदे दोस्तों, computer कार कैसे करता है, तो सबसे पहले computer में क्या होता है, data, data क्या है और उसके प्रकार, what is data and its types, computer की भाषा में data जो है, वो सूचनाओं तत्य तत्य आख़ों का संग्रह है, जी हां, मतलब कोई information, कोई जानकारी, कोई तत्य तत्य आख़ों का संग्रह होता है, जो व्यवस्तित और अव्यवस्तित दोनों तरीकों से इखटा किया जाता है, जिसको computer द्वारा process कर जरूरी जान कारी प्राप्त की जाती है, data मुक्ता दो प्रकार के होते हैं, एक संख्यात्मक data यानि numeric data और दूसरा चिन्हात्मक data यानि alpha numeric data, सबसे पहले दोस्तों जानते हैं संख्यात्मक data यानि numeric data क्या होता है, संख्यात्मक data दोस्तों अंकों से बना होता है, जैसे 0, 1, 2, 3, 4 से ल इस तरह के डाटा का प्रयोग गल्की क्रियाओं जैसे जोग्या घटाना गवाग में किया जाता है इसमें अंकों के साथ दसम्लो प्लस माइनस चिंड के चिंडों का भी प्रयोक किया जाता है उधारंग के लिए किसी कच्छा के चात्रों के प्रापतांग या किसी कार्याले के करमचारियों के वेतन का डाटा इसके बाद चिन्हात्मक डाटा यानि अल्फा नियूमेरिक डाटा इसमें संख्यात्मक डाटा के साथ अच्छरों यानी जैसे एड़रेट, डॉलर, हैश, परसेंटेज जो हमारे कीवोर्ड की कीज भी होती हैं उनका प्रयोग किया जाता है इसमें गलती क्रियाय नहीं की जा सकती है पर इनकी आपस में तुलना की जा सकती है जैसे जनगणना के आंकरे, कारयाले के करमचारियों के नाम, पदनाम, पता का डाटा जैसे दोस्तों किसी भी पर्टिकुलर परसन की किसी भी करमचारियों का डाटा, किसी कंपनी का अगर एक कंप्यूटर में फीड है तो उनको आपस में हम कंपेर करा सकते हैं किसी भी एक field के base पे उनको हम short कर सकते हैं, filter कर सकते हैं, ये सब संख्यात्मक data और चिन्नात्मक data के रूप में अगरते हैं, तो ये तो हो गया data, अब data का जो information है, वो कैसे आती है, information क्या होता है, तो what is information, तो जो डोस्तों, data जो हमको समझ में आता है, उसे information या सूचना कहते हैं, यानि कि अर्थ पूंग data, जिसका कोई अर्थ हो, उसको सूचना या information कहते हैं, इसके अलावा, information is the structured format of data, मतलब इस्ट्रक्चर डाटा जो होता है मतलब डाटा जो एक व्यवस्थित करम में होता है उसको information कहते हैं information is valuable because it can affect behavior a decision or an outcome information सूचना जो है वो बहुत ही important है valuable है अगर वह किसी व्यवहार को किसी परियाम को या किसी result outcome को प्रभावित करती है तो दोस्तों यह हो गया information यानि सूचना इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे computer के सिध्धान्त यानि principle of computer की जैसे दोस्तों सभी लोगों का एक सिध्धान्त होता है आपका हमारा भी जीवन का एक सिध्धान्त होता है जिस पर हम कार करते हैं उसी तरह से computer का भी एक सिध्धान्त होता है जैसे मान लीजिए किसी ने आप से पूछा कि आपका नाम क्या है तो दोस्तों ये क्या हुआ ये सामने वाले व्यक्ति के लिए इन्पुट हुआ जैसे मुझसे किसी ने पूछा कि आपका क्या नाम है तो ये दोस्तों क्या हो गया ये मेरे लिए इन्प है ये हो गया मेरे लिए input तो जब ये सवाल मुझे सुनाई पड़ा तो मेरी बुद्धी या मेरे mind के अंदर कुछ process हुआ मतलब मुझे जब ये सवाल सुनाई दिया तो मेरे mind में ये process हुआ कि ये सामने वाला बंदा मुझसे क्या पूछ रहा है और मुझे इसको क्या जवाब देना है तो ऐसा तो नहीं है कि आपका नाम क्या है इसके सवाल के बदले में मैं उसको कुछ भी बता सकता हूँ तो जो exact information है जो data मुझे मिला उसकी जो exact information है वो मैंने मैं अपने mind से process करके उसको output दिया कि मेरा नाम कुलदीब कुमार है तो दोस्तों ये computer का सिर्धान्त होता है कि पहले input होता है फिर process होता है और उसके बाद उसका output होता है जो output निकल के आता है जैसे मैंने बोला कि मेरा नाम पुलदीब कुमार है तो ये जो output है इसको दोस्तों हम storage भी कर सकते हैं यानि इसको store कर सकते हैं primary memory या secondary memory मतलब इसको हम store कर सकते हैं सामने वाला व्यक्ति जिसको मैंने ये जवाब दिया तो वह अपने माइंड में अगर इसको हमेशा के लिए याद रखेगा तो ये मतलब उसके माइंड में ये जो मेरा answer है ये store हो गया तो जैसे एक मनुष्य का सिर्धान्त होता है जीने का जीवन जिस पर CPU भी लगा होता है उसके अलावा RAM लगी होती है फैन लगा होता है और भी कई चीजे कई सेमी कंडेक्टर माइंड उसके माउंटेड होते हैं तो एक तो आपका मदर वोड हो गया उसके बाद CPU जो जिसको प्रसेसर भी कहते हैं उसके बाद दोस्तों नेटवर्क कार with sound cards यह स्रेकार्ट उस में एक हिक। काम में आते हैं जो हमको प्रोसेस करके हमारा आुटकम यानि कडिने पर ओक उन को करते हैं तो इसके अलावा दोष्टा डोरेज के दो होते हैं प्राइंडरी स्टोरेज और सेकेंडऱी स्तोरेज्च में आपका राम यूट आता है और सेक वेवाष मेमोरी भी होती है जिसको हम इसटोरेज भी कह सकते हैं इसे वीडियो में आगे चलके आपको डिटेल से जानकारी दूंगा यह कंपियोटर पिसनवे कंप्यूटर के में पार्स कौन-कौन से होते हैं और मुक्क्ता पांच भागों में divide किया गया है सबसे पहले आपका input devices उसके बाद processing devices फिर storage devices फिर output devices फिर उसके बाद users तो दोस्तों ये 5 mainly होते हैं आपके parts of computer की category इनहीं के अंदर सारे parts आते हैं तो चलते हैं सबसे पहले input devices की तरफ देखते हैं ये input devices क्या होती है और computer से कैसे काम में आती है तो सबसे पहले जो हमारी input device है उसको बोलते हैं keyboard जी हां दोस्तों सबसे main हमारे computer की और सबसे main device होती है keyboard जैसा कि आप देख भी रहे हैं आप सभी ने देखा भी होगा कि keyboard इस shape में होता है उस पे बहुत सारी keys होती है इन keys की अलग-अलग category होती है जैसे कि आप देख रहे होंगे सबसे पहले उपर जो आप left side में है वो है ESC यानी escape की उसके बाद दोस्तों F1, F2, F3, F4 जो है इसको बोलते हैं function की उसके बाद enter की जो हमको किसी प्रेगाम को प्राप्त करने के लिए click करनी होती है यानी press करनी होती है किसी भी command को देने के लिए हमको enter की की जरूरत पगती है उसके बाद कई सारी keys जैसे delete है, scroll है, indicators है, print screen दोस्तों बहुत दोस्तों को शायद नहीं पता होगा कि यह जो हमारे keyboard पे एक उपर की row में एक print screen की की होती है, इससे दोस्तों हमारे monitor पे जो भी present time में मतलब इस वक्त जो भी हमारे monitor पे show हो रहा है, अगर इस print screen की को हम press करेंगे तो उसका एक screen shot यानी उसकी एक image क्लिक हो जाती है, उसकी एक photo क्लिक हो जाती है, लेकिन वो हमको कहीं दिखाई नहीं पलती है, उसको हम paint brush य या control V अगर press कर दें, तो जो हमारे monitor पे as it is screen था, वो वहाँ पे हमको photo के रूप में, एक image के रूप में show कर दियता है, इसके अलावा दोस्तों numeric keys होती है, 1 to 10 numeric keys होती है, उसके अलावा control, shift, caps lock, caps lock जैसा कि आप जानते भी होंगे, कि अगर caps lock on है, तो capital letters में print होता है, और shift lock off है, तो small letters में print होता है, इसके अलावा बहुत से symbols की key है, backspace मिटाने के लिए, shift key, up, down, left, right key, इन सभी keys का उपयोग हम computer में input देने के लिए, मतलब कुछ भी type करने के लिए, कोई command भी देने के लिए, हम keyboard का प्रयोग करते हैं, कीबोर्ड दोस्तों, market में हमको PS2, wireless, USB, multimedia और gaming, इतने परकार के keyboard हमारी बाजार में हमको अभी उपलब है, तो इसके बाद दोस्तों, बात करते हैं हमारे दूसरे input device की, जो है mouse, यहाँ इसको input device भी कहते हैं, यहाँ एक बहुत ही important device है हमारे computer के लिए, computer में दोस्तों, mouse का उप्योग किसी भी command को देने के लिए किया जाता है, मेंता इसमें, मुखेता इसमें, दो keys होती हैं, एक left key और एक right key, जैसा कि आप देख भी रहे हैं, image में, picture में, left key से हम कोई भी command दे सकते हैं, कोई किसी भी option पे या कहीं पे हम click कर सकते हैं, उसको निर्देश दे सकते हैं, left key से, और right key से, हम किसी भी application की properties में जा सकते हैं, या उसकी जो मुखे, विशेस्ताएं हैं, उसको सब को देखने के लिए, क्या क्या categories हैं, ये सब देखने के लिए हम right key का प्रयोग करते हैं, इसके बाद दोस्तों एक जो छोटा सा आधा उपर दिखता है, पहिया जैसा लगा होता है, जिसको हम scroll बोलते हैं, ये भी mouse में अब लगके आता है, optical mouse में, तो इसमें ये scroll आपका होता है, scroll के लिए, मतलब किसी भी page में उपर या नीचे जाने के लिए हम scroll का प्रयोग करते हैं, इसको भुमा के हम किसी भी page में उपर नीचे जा सकते हैं, आजकल जो advanced mouse आ रहे हैं दोस्तों, उसमें इसके अलावा और भी कई सारी keys, जैसे forward key, back key, और भी dry dpi cycle, ये भी आपको देखने को मिलेंगी, जो थोड़े अच्छे mouse आजकल market में आ रहे हैं, तो ये हमारा, और इसके अलावा दोस्तों, drag and drop, मतलब किसी भी image को, किसी भी logo को, picture को, एक जगह से left key के द्वारा click करके, उसको मतलब press करके, किसी भी एक स्थान से, दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए, मतलब drag and drop के लिए, भी mouse का ही उपयोग किया जाता है, तो दोस्तों, mouse भी हमारे market में, PS2, wireless और USB, कई categories में, उप्लग दाने, यह था mouse, input device, इसके बाद दोस्तों, आता है, input devices में, joystick, आपने, बहुत लोगों ने इसको देखा भी होगा, अगर आपने कहीं gaming खेली है, या आपने अपने घर में इसको purchase करके, गेम खेलने है, joystick का भी प्रयोग हम, input देने के लिए, य इसके बाद दोस्तों, आता है हमारा barcode reader, यह भी है, अतेंत महत्म, input device है, आपने किसी shopping mall में, या किसी बड़ी shop पे, आपने, garments की shop पे खास कर आपने देखा होगा, कि इस type की एक machine computer से attach होती है, उस machine के द्वारा, जब आप billing कराने counter पे जाते हैं, तो वह उस सामान, उस वस्त के tag में एक जो lining करके barcode बना होता है, black lines में, उस पे इस machine से इस barcode reader से click करता है, और एक लाल light उस barcode reader पे पलती है, और उस product या उस वस्त के मूल, MRP या उसके सम्मन्द में जो भी उसकी जानकारी है, वो उसके computer पे automatic सामने show हो जाती है, तो इस barcode reader से भी हम input device के रुप में काम करते हैं, इसके अलावा दोस्तों कुछ और input devices हैं, जैसे कि पहली MICR, मतलब magnetic ink character recognition, ये MICR जो है, जो हमारे banks में जैसे checks वगरा होते हैं, micro check जिनको बोलते हैं, उनको नमबर पड़ा होता है, उसको read करके, digital format में connect करके, computer में show करता है, उसका जो result है, उसको show करता है, ये होता है MICR, ये banks वगरा में ज्यादा इस्तेमाल किया आता है, इसके बाद दोस्तों right side में आपका है OCR, यानि optical character recognition, ये दोस्तों जैसे आपका card reader होता है, ATM card reader, जैसे आपने कई जगे card से payment किया भी होगा, कि कई दिकानों पे, तो जो card लगा के payment करते हैं, या ATM machines में भी जैसे करते हैं, तो वो होता है OCR, optical character recognition, इसमें वो आपके ATM के character को recognize करके input लेता है, इसके बाद दोस्तों, तीसरा है OMR, यानि optical mark recognition, Optical mark recognition का मतलब दोस्तों, जैसे हम जो exam देते हैं, किसी भी particular competition में exam देते हैं, तो उसकी जो OMR sheet होती है, दोस्तों, OMR sheet में जो हम options गोले काले करके आते हैं, चार options में से किसी भी सही option का, तो उस सही option को, इस OMR machine जो होती है, उसके द्वारा read किया जाता है sheet को, कि कितने answers आपके सही हैं, और कितने answer आपके गलत हैं, ये input होके उस computer में परदसित करता है, उसके लिए दोस्तों, OMR का प्रयोग क किया आता है, ये थी कुछ हमारी और other input devices, इसके बाद दोस्तों, second part of computer में, second जो होता है category processing devices, processing devices जैसे मैंने आपको बताया है, process करके हमको output प्रदान करती हैं, अगर कोई भी command अगर process नहीं होगा computer में, या हमारे mind में, तो उसका outcome यानि उसका result बाहर नहीं आ सकता है, या है ए 10 महतों devices होती हैं, तो आइए इनके बारे में अब हम चंगते हैं, दोस्तों, सबसे पहले होता है processing devices का, बहुत ही main part CPU, आपने देखा भी होगा, सुना भी होगा, CPU का आर्थ होता है, central processing unit, इसे processor या computer का दिमाग कहते हैं, जैसे हमारा दिमाग होता है, मनुसके शरीर का एक दि सुझता है, उसी तरह कंप्यूटर का भी processor जो है, वो दिमाग होता है, यह system unit के नाम से यानि SEO के नाम से भी जाना जाता है, CPU के नाम सुनने से आपके सीधा से आपके दिमाग में एक जो ये left key में CPU बना हुआ है, left side में, ऐसी image आपके mind में बनती होगी, कि ये CPU होता है, बट असल में दोस्तों, CPU नहीं होता है, इसको computer की cabinet बोलते हैं, ये cabinet होती है, इसके अंदर कई सारे motherboard, आपका DVD writer, आपका SMPS, आपकी कई सारे parts इसके अंदर लगे होते हैं, जो processing में काम में आते हैं, actual में CPU या processor, ये जो right side में image है, ऐसा होता है, जो की हमारे motherboard पे mount यानी motherboard लगा हु में CPU या processor दोस्तों, ऐसा होता है, ना कि ये जो cabinet होती है, डबा होता है, computer का ऐसा, इसके आगे दोस्तों, processing devices में हम आपको बताएंगे, जैसे processing करने में सबसे पहले काम में आता है आपका motherboard, उसके बाद random access memory यानी RAM, third expansion card जैसे modern card या sound card, और उसके बाद central processing unit यानी CPU, जिसको हम brain of computer कहते हैं, जो कि motherboard पे ही एक चौकोर शेप में mount यानी लगा हुआ होता है, ये कुछ processing devices हैं, जो process करके हमको result प्रदान करती हैं, तो दोस्तों, CPU के भी दो parts होते हैं, जो processing में काम में आते हैं, जैसे पहला part है CPU का ALU, यानी arithmetic logical unit, arithmetic logical unit ये क्या होता है, इसमें जैसे plus, minus, multiply, division, greater than, less than, इस तरह के मतलब mathematical जो calculation वाला काम होता है, ये arithmetic logical unit के अंतरगत किया आता है, CPU में, इसके अलावा CU यानी control unit, control unit में क्या होता है, इसमें resources management का काम होता है, जैसे आपकी memory, hard disk, printer, scanner, या किसी ने कहीं पे, किसी option पे, image पे click किया है, तो इन resources को कैसे वो manage करें, ये काम CPU के अंदर control unit, यानी CU करता है, दोस्तों, ये था एक CPU का छोटा सा परिचह, इसके आगे बात दोस्तों, हम देखेंगे computer memory, memory के बारे में हम सभी जानते हैं, जैसे किसी इनसान की, आपकी हमारी एक memory होती है, कुछ memory ऐसी होती हैं, जो हम, जब चाहें, तभी हमको याद आती हैं, हमेशा हमको याद नहीं रहती हैं, और कुछ memory ऐसी होती हैं, जो हमेशा हमारे दिमाग में store हो जाती है हमेशा हमको याद रहती है इसी तरह कंप्यूटर के भी memory होती है दोस्तों जिसको दो भागों में बाटा गया है पहली memory है primary memory और दूसरी है secondary memory primary memory के बारे में बात करें तो इसको दो भागों में बाटा गया है जैसे RAM और ROM RAM दोस्तों Random Access Memory बोली जाती है इसकी जो full form है वो है Random Access Memory और ROM यानि की Read Only Memory तो Primary Memory के भी दो पार्ट हो गए अब आते हैं Secondary Memory पे Secondary Memory भी कई भागों में बाटी गई है जैसे floppy disk, hard disk CD, DVD और pen drive तो ये कुछ Memory के पार्ट हुए दोस्तों सबसे पहले हम आते हैं Primary Memory पे Primary Memory क्या होती है इससे पहले दोस्तों हम आपको Primary और Secondary यानि RAM Primary Memory के जो दो पार्ट होते हैं RAM और ROM उसमें एक छोटा सा Difference आपको बता देते हैं जैसे RAM जो है वो volatile memory होती है यानि RAM की जो memory होती है वो इस फिर नहीं रहती है हमेशा नहीं रहती है जितनी देर तक supply on रहेगी मतलब power supply जितनी देर तक on रहेगी उतनी देर तक ही ये memory रहती है उसके बाद ये गयव हो जाती है और ROM में non-volatile memory होती है यानि ये चाहे computer off हो ये लगातार बनी रहती है इसके बाद दोस्तों जो store data है RAM में वो power off होने पर remove हो जाता है यानि power off होते ही जो data store है RAM में वो remove हो जाता है लेकिन ROM में जो data store है वो power off होने के बाद भी जैसा मैंने आपको बताया वो remove नहीं होता है वो हमेशा उसकी memory में बना रहता तीसरा दोस्तों जो RAM होती है ये versatile memory होती है versatile मतलब ये changeable नहीं होती है इसको हम change नहीं कर सकते है ये जैसी है वैसी होती है sorry versatile memory मतलब ये changeable होती है इसमें हम change कर सकते हैं और ROM ये non versatile होती है मतलब रोम में हम memory को change नहीं कर सकते हैं जैसा इसका नाम भी है read only memory मतलब केवल पढ़ी जाने वाली memory हम केवल इसको पढ़ सकते हैं देख सकते हैं बस इसमें हम कुछ modification या changes नहीं कर सकते हैं इसके आगे दोस्तों आते हैं computer memory की जो parts मैंने आपको बताए थे primary memory, secondary memory तो primary memory में आपकी आती है DRAM, SRAM और DRDRAM तो DRAM क्या होती है DRAM होती है dynamic read random access memory और SRAM होती है आपकी static random access memory तो DRAM में क्या होता है दोस्तों DRAM में contents को हर second में refresh करती है जो यह DRAM है dynamic RAM यह हर second में मतलब यह जो memory है यह इसमें store नहीं रहती है इसको हर second में यह refresh करती रहती है मतलब हर second में यह change करती रहती है इस तिर नहीं रहती है SRAM SRAM में data जो store होता है वो power होने तक content को store रखती है और power off होते ही यह content को wash out कर देती है मतलब अपनी memory को ये wash out कर देती है SRAM में data permanent store नहीं रहता है DID RAM ये भी एक तरह की memory होती है इसके बाद दोस्तों secondary memory secondary memory पे आते हैं तो इसमें पहले होता है P-ROM यानि programmable read only memory इसके बाद दोस्तों EP-ROM Erasable programmable read only memory और तीसरी होती है EEP-ROM ठीक है दोस्तों programmable memory यानि P-ROM क्या होती है इसमें user जो है वो किवल प्रोग्राम और data को load कर सकता है मतलब read only memory है तो इसमें किवल प्रोग्राम लोड हो सकते हैं install हो सकते हैं बट इसको हम change नहीं कर सकते हैं फिर आते हैं EP-ROM Erasable programmable memory इसमें क्या होता है इसमें variation of ये variation of P-ROM है मतलब P-ROM की तहां ही ये कार करती है लेकिन दोस्तों ये rewriteable है मतलब इसमें जो हम कोई content है उसको erase करके ultraviolet light के द्वारा उसको erase करके उसके ओपर दूसरा program या content हम लिख सकते हैं load कर सकते हैं तीसरी दोस्तों flash memory जो होती है ये electrically erasable मतलब electrically उसको हम erase कर सकते हैं मिटा सकते हैं और ये permanent type memory होती है जो digital camera, mp3 player वगारा में काम में आती है ये था दोस्तों computer memory के बारे में एक छोटा सा परिचे इसके लावा दोस्तों एक और memory होती है cache memory जो लोग computer पहे हैं वो इसके बारे में सुने भी होंगे cache memory क्या होती है दोस्तों यहाँ main memory की सहायक memory होती है जो main memory हमारी होती है RAM ROM ये उनकी सहायक memory होती है ये CPU और main memory के बीच cache memory का एक एहम रोल होता है जितनी जदा हमारे computer में cache memory होगी हमारे system की speed उतनी जदा ही काम करती है जैसा कि आप इस diagram में देख भी रहे होंगे कि CPU के बाद REG instruction data address तो उसके बाद L1 cache है फिर L2, L3 cache उसके बाद memory और उसके बाद virtual memory यानि hardest तो सभी CPU और हमारे input devices और memory के बीच में ये cache memory काम करती है cache memory के बिना हमारे computer की जो speed है वो अच्छी नहीं रहेगी आगे दोस्तों memory unit यानि memory को हम किस मात्रा में नापते हैं जैसे सभी की एक मात्रा होती है वोसे memory की भी एक मात्रा होती है मात्रक होता है तो उसका कुछ bifurcation मैं आपको देना चाहूँगा जैसे memory devices are to store the data for letter reference मतलब memory devices में जो data store होता है letter reference मतलब भविस में उसको हम use कैसे करें उसके लिए memory का data memory में data store किया आता है smallest measurement unit of memory is bit आप लोगों ने सुना भी होगा bit यानि की 0 और 1 जैसा की computer केवल digital form की भासा 0 और 1 दो ही character को समझता है चाहें आप किसी भी language में computer में input दें कुछ भी दें मगर वो उसको digitally 0 1 की shape में convert करके digitally ही उसको समझता है और किसी भासा को computer या processor नहीं समझता है तो 0 और 1 जो होते हैं उनको हम कहते हैं bit 8 bits मिलके 1 byte बनता है 1024 bytes मिलके 1 kilobyte बनता है 1024 kilobyte मिलके 1 megabyte बनता है 1024 megabyte मिलके 1 gigabyte बनता है इसी तरह 1024 gigabyte यानी GB बनके 1 terabyte मिलके बनता है 1024 GB आप लोग जानते भी होंगे आपके mobile में जो आपको recharge कराने पर data मिलता है वो भी 1 GB 1024 GB यानी वो 1024 MB अगर आपको 1 GB data मिला है तो इसका मतला आपको 1024 MB मिला है 1 GB data इसके बाद 1024 GB बराबर 1000 1 terabyte इसके बाद 1024 TB बराबर 1 petabyte यह था दोस्तों memory unit इसके बाद हमारी 3rd category parts of computer की दोस्तों storage devices यह भी एक बहुत अत्यंत महतून devices होती है इनके विना हम computer के काम नहीं कर सकते हैं आए इनके बारे में भी हम जानते हैं storage devices में दोस्तों कई सारी devices आती है जैसे कि आप देख दी रहे होंगे hardisk, RAM, ROM, CD या DVD, floppy disk, memory card, pen drive और tape इन सभी में दोस्तों यह सब को secondary memory भी कहते हैं जैसा मैं आपको बता चुका हूँ विडियो में secondary memory या storage devices मतलब इसमें हम data store करके कहीं भी ले जा सकते हैं और अपने पास हमेशा के लिए सुरच्छिक रख सकते हैं सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे storage devices में यानि secondary memory में hard disk drive हार ड्राइब की जैसा कि आपने अपने computer में सुना भी होगा c d e drive partition तो यह जो c d e drive हैं यह हमारे hard disk के partition यानि hard disk के भाग होते हैं इनको अलग-अलग एक hard disk को विभाजित किया आता है अलग-अलग bytes में वही आपको c d e drive करके आपके my computer में show होते हैं इसमें दोस्तों hard drive में spindle होता है जैसा कि आप देख रहे हैं एक read right head होता है और जो इस पे file save होती है वो save file का यह एक चक्का बना हुआ है इसमें होता है एक जो यह disk आपको दिख रही है c d dvd की तरह हैं यह rpm में round करती है बहुत तेज से जैसे कि आपने dvd player या c d player में देखा भी होगा तो यह बहुत तेज round करती है और जो data input आप देते हैं उसको process करके उसका जो output निकलता है अगर आप चाहते हैं तो इस पे store हो जाता है जो आप कभी भी अपने use में काम में ला सकते हैं इसके बाद दोस्तों दूसरा हमारा होता है और read-only के दोनों की category में हमारी मार्केट में उपलब्द है इसमें अधिक्तम data जो होता है approximately वो 4.7 GB capacity की बीवीडी मार्केट में उपलब्द होती है इसके बाद आता है आपका CD-ROM यानि compact disc, read-only memory इसको CD भी बोलते हैं यह अब थोगा कुछ लंग में कम है दोस्तों क्योंकि इसमें जो capacity है इसमें data जो जितना आता है store होता है उसकी छमता केवल 650-700 MB तक होती है इसलिए इसका use of थोगा कम हो गया है इसके बाद एक और disc आती है जिसको बोलते है ब्लू-ray disc इसमें capacity मतलब इसमें storage छमता है जो काफी अधिक होती है पचास से 500 GB तक होती है तो ब्लू-ray disc भी एक महत्रों storage devices है हमारे लिए इसके आगे दोस्तों जैसा कि आप picture में देख रहे हैं आप जानते भी होंगे micro SD card and mini SD card सभी लोग इस टाइम mobile में या laptop में card reader के थूँ इन cards का इस्तिमाल करते हैं ये card 4 GB, 8 GB, 16, 34, 128 GB तक storage छमता के cards होते हैं इनमें भी हम data कुछ भी data store करके कहीं भी ले आ सकते हैं और इनका उप्योग कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों चौथा parts of computer में जो category है वो है output device आउटपुट device दोस्तों क्या होती है इनके बारे में आईए जानते हैं जैसा कि आप सामने देख रहे हैं output devices यानि जो हमको output या कुछ result शो करें इसको बोलेंगे output devices output devices में जैसे कि सबसे पहले जो main part है आपका computer का वो होता है monitor monitor हमारे computer का सबसे एहम output device है आउट मॉनिटर भी दोस्तों पहले से लेके अब तक उनमें काफी innovation काफी बदलाव आ चुका है सबसे पहले जो monitor चलते थे वो आप देख रहे होंगे काफी मोटे काफी भारी monitor होते थे उसको बोलते थे CRT यानि cathode raised tube ये काफी भारी होते थे पहले इनका प्रयोग किया था उसके बाद दोस्तों आया LCD यानि liquid crystal display इनका प्रयोग हम करते थे उसके बाद दोस्तों आया LED यानि light emitting diode जब LCD और LED आया दोस्तों तो आप जानते भी होंगे कि जो computer का monitor का size था वो काफी पतला हो गया ये काफी हलके हो गये और इनका size भी अलग-अलग मतलब display size में ये आने लगे इसके बाद दोस्तों आता है plasma ये भी एक LCD तरहें का होता है और इसके बाद जो अभी चल लहा है काफी प्रचलन में आ गया है output device monitor वो है HD TV यानि high definition TV जैसा कि आपने देखा होगा कि high definition यानि HD TV चैनल भी काफी है मार्केट में एर टेल टाटा इसकाई ये सब HD चैनल प्रवाइड कराते हैं तो HD चैनल आपको देखने के लिए अपने घर में HD TV का होना बहुत ही ज़रूरी है उसके बिना आप HD चैनल नहीं देख सकते हैं तो यह एक आज कल काफी पचलन में आ गया है आपका इसको आप डिवाइस भी बोल सकते हैं टीवी बोल सकते हैं मॉनिटर कुछ भी आप इसको बोल सकते हैं इसके बाद दोस्तों कुछ और आपकोट डिवाइसेस आपके सामने हैं जैसे की webcam webcam यानि इसको हम कंप्वीटर में ल दोस्तों, speaker, फिर monitor बता चुगा हूँ आपको, फिर microphone, printer, printer में जो भी हम command computer से देते हैं, वो hard copy के रूप में print होके printer से हमको output के रूप में मिलता है, उसके बाद headphone, headphone से भी हमको output मिलता है, जो हमको कानों के द्वारा सुनाई पड़ता है, ये थे कुछ हमारे output devices के parts, इसके बाद आते हैं दोस्तों, classification of printers, जो भी output devices के अंतरगत आते हैं, printer में दोस्तों, दो प्रकार के printers हमारे market में उपलब्ध हैं, जितको number 1 होता है, impact printer, और number 2 है, non-impact printer, impact printer में दोस्तों, जो printer आते हैं, वो होते हैं, daisy wheel और dot matrix, और non-impact printer में जो आते हैं, वो हैं, inkjet, thermal और laser, ये कुछ printers के type हैं हमारे पास, सबसे पहले हम बात करते हैं, types of impact printers के बारे में, impact printers क्या होते हैं, ये कैसे काम करते हैं, impact printers में जैसा मैंने आपको बताया, dot matrix printer, जिनको हम DMP printer बोलते हैं, उसके बाद, drum printer, फिर chain printer, और फिर daisy wheel printer, जी हां दोस्तों, dot matrix printer क्या करता है, dot matrix printer जो है, वो dot dot में print करता है, आपने देखा भी होगा, आपके railway में जो आप ticket book का आने जाते हैं, या किसी सरकारी विभाग में आप कोई bill जमा करने जाते हैं, तो वहां इसी DMP printer का प्रयोग किया आता है, आपको bill देने के लिए, उसके बाद दोस्तों, drum printer, फिर chain printer, chain printer में दोस्तों, जैसे कि आपने देखा होगा, एक moher type की होती है, इसमें कई सारे chain लगी होती हैं, और उन chains पे अच्छा, यानि लेटर्स, ABCD, 123 गढ़े होते हैं, बने होते हैं, उनको automatic set करके, हम कोई भी चीज चाप सकते हैं, ये chain printers में भी, printer काम करता है, उसके बाद है दोस्तों, Daisy wheel printer, printer की printing speed जो है दोस्तों, उसको PPM, यानि पेज पर मिनट में मापा जाता है, पेज पर मिनट से हम उस printer की speed को माप सकते हैं, इसके आगे दोस्तों, अब देखते हैं, non impact printers, non impact printers कौन होते हैं, ये सामने आपके four types of non impact printers, जो हैं, सबसे पहले laser printer, फिर inkjet printers, फिर plotters, और लास्ट में thermal printer, printer के resolution को कैसे नापते हैं, dpi, यानि dot per inch से नापते हैं, impact printer में, सबसे पहले बात करते हैं, दोस्तों, laser printer की, laser printer में, दोस्तों, toner यूज किया आता है, जो की cartridge में भरा होता है, और इसमें black and white और color दोनों type के printer आते हैं, but color printer थोगा महंगा परता है, इसलिए इसका ज़्यातर इस्तेमाल हम, black and white printing में ही करते हैं, इसकी speed काफी ज़्यादा होती है, जैसे मैंने आपको बताया था, कि ये page per minute में कार करता है, इसकी जो capacity है उसको printing की, page per minute यानि ppm में हम नापते हैं, laser printer में अधिक्तम, 14 page, 16 page, 20, 28, 30, ppm तक के printer मार्केट में available हैं, इसके बाद दूसरा printer दोस्तों, inkjet printer, inkjet printer में paper पर ink की spray होता है, पहले जब हम कमांड देते हैं, तो page पर ink की spray करता है, फिर print करता है, इसमें दोस्तों black and white और color जो print है, वो एक साथ हम कर सकते हैं, इसके लिए हमको अलग-अलग command देने की ज़रूरत नहीं होती है, इसके बाद तीसरा दोस्तों है thermal printer, thermal printer जैसा कि आपने देखा होगा, कई shops पे या restaurant में जो आपको बिल देते हैं, छोटी सी एक परची print करके, आपके खाने का जो बिल होता है, या ATM में जो machine निकलती है, ATM में जो आपका transaction की जो रसीद निकलती है, वो thermal printer होता है, उसके अंदर लगा होता है, ATM मेशीन के अंदर, उससे आपको छोटी सी रसीद प्राप्ट जो होती है, वाइट कलर की, वो thermal printer होता है, इसके बाद चौथा है, दोस्तों, plotter, जैसे आपको कोई बहुत बगा फ्लैक्स, या बहुत बगा पोस्टर अगर चपवाना है, बगे साइस का, मान में केवल एफोर, लीगल, साइस के पेपर ही लग सकते हैं, उसके लिए दोस्तों, plotter का यूज करते हैं, जैसा कि फ्लैक्स मशीन कहीं, अगर आपने देखी होगी, काम करते हुए, तो उसमें देखा होगा कि काफी बगे बगे बैनर, पोस्टर जो प्रिंट होते हैं, वो plot में प्रिंट किये आते हैं, यह थे दोस्तों, टाइफ ओफ नॉन इंपक्ट इसके बाद एक और इन्पुट और आटपुट डिवाइस का एक संयुक्त होता है, आटपुट डिवाइस जिसको MFD बोलते हैं, यानि मल्टी फंक्शनल डिवाइस, इसमें सबसे पहले आता है आपका fax, जैसा कि आप देखे भी होंगे और सामने image में देख भी रहे हैं, कि fax में आपका, जनरली तो ये fax कहीं करने के लिए, यानि हमारा जो hard copy है, उसको electronically कहीं दूसरी जगहे भेजने के लिए, हम fax का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसके अलावा fax में आपका phone भी ज कर सकते हैं, मतलब multi function, multi use में हम fax को लाते हैं, इसलिए ये MFD device होती है, output device, और इसके बाद all-in-one printer आपने देखे होंगे, बगी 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 साफ में, computer की साफ में आपने देखा होगा, printing वाली जगहे पे बगी बगी मशीने जो लगी होती हैं, वो all-in-one printer रखती हैं, जिस कर सकते हैं, और fax भी कर सकते हैं, ये चार मतलब task आप एक ही machine से कर सकते हैं, उनको all-in-one printer बोला आता है दोस्तों, ये laser और inkjet दोनों में उप लब्द हैं market में, laser थोड़ा महंगा आता है, MFD, यानि multi-functional devices में ये दो type की devices market में आती हैं, इसके बाद सबसे last जो category है parts of computers की, वो है दोस्तों, users, users यानि की हम और आ, जो इन सारी devices को एक सहित रूप में computer के माध्यम में, गलब computer के shape में use करते हैं, इसको बोलते हैं parts of users, computer के प्रेयोग हेतु कुछ विभिन और important छेत्र हैं, जहां हम computer का इस्तेमाल करते हैं और कर सकते हैं, उनके बारे में आपको छोटा सा information मैं देना चाहूंगा, जैसे की सबसे पहले आता है आपका e-mail, email हम computer के माध्यम से कर सकते हैं, इसके बाद internet browsing पतलब किसी भी browser जैसे Google Chrome, Mozilla को खोल के हम suffering कर सकते हैं, कोई website खोल सकते हैं, फिर games, database, word processing यानि Microsoft word, spreadsheet यानि की Excel, desktop web publishing यानि CorelDRA, page maker के माध्यम से कोई designing, accounts, stock control, banking यानि accounting में इसका प्रियोग, इसके बाद payroll यानि किसी company के employees का payroll यानि उनकी salary का कैसे management किया जाए, इसके बाद education, सुच्छा के छेतर में, इसके बाद machines, appliances, electronic devices यानि electronic devices या किसी machine को निर्माद करने में, उसका manufacture करने में, फिर computer added designs, computer adds से जो design होती है उनका, फिर air traffic control में मतलब हवाई जहाज, helicopter जो आसमान में होते हैं, वो pilot और आपके server और आपके जो control unit होता है, उससे कैसे control ही आता है, यह सारा computer के माध्यम से, फिर weather prediction मतलब मौसम विभाग की जानकारी जो पहले ही मिलती है, वो भी computer के माध्यम से, उसके बाद weapons यानि हाथियार बनाने में, design drugs में, oil exploration में, human genome project में, financial markets में, nuclear reactor control में, exploring space में, और art, music, pictures और movie बनाने में भी अब अधिक मात्रा में computer का इस्तिमाल किया आता है, तो दोस्तों, ये था मेरा एक छोटा सा वीडियो आपको computer fundamental और computer parts, type of computers के ओपर जानकारी देने के लिए, आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ लाब होगा, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, कि ये चैनल मेरा, जो dedicated है, मतलब ये चैनल मैंने जिनके लिए बनाया है, जो दूर दराज़वम ग्रामियल इलाकों में हमारे भाई बहन जो रहते हैं, वो शहर या blog headquarter पे आके computer education किसी center के द्वारा या किसी teacher के द्वारा रहल नहीं कर पाते हैं, और computer की knowledge ना होने के कारण, वो काफी पिछड़ जाते हैं इस आदुनिक समाज में, और अच्छा काम computer पे कहीं अगर उनको मिलता है, तो वो करने में उसको सक्षम नहीं होते हैं, कई सारे भाई बहन मैंने खुद देखे हैं, कि वो computer थोगा बहुत अगर सीख भी गए हैं कहीं से, एक साल या च्छे महिने का ADCA course नोंने किया भी है, बट उसकी practical knowledge अच्छी ना होने के कारण, वो computer पे काम किसी भी office में करने में सक्षम नहीं होते हैं, जिस वज़े से उनको computer पे रोज़गार करने में भी कुछ काम करने में भी दिक्कत होती है, तो वो भाई बहन मेरे इस video के इस channel के माध्यम से online आके expert बन सकते हैं, practically computer की knowledge, theory come practical जादा, यही मेरा tagline है, इसके द्वारा वो computer चलाना और computer पे अच्छा खासा work करके अपनी कुछ earning करना सेख सकते हैं, जैसा कि मैंने अपने इस video में, अपने इस image में आपको दिखाया भी है, इस video के माध्यम से, इस channel के माध्यम से, आप computer hardware, computer application, computer networking, MS Word, MS Excel, MS PowerPoint, basic practical knowledge of computer, सबसे मेरा जो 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 रहेगा, जो मेरा वो रहेगा, वो सबसे आदा best basic practical knowledge of computer पे ही रहेगा, practical knowledge में जादा आपको दूँगा, अपने videos के माध्यम से, उसके बाद, how can you use social media to earn money, मतलब, social media का use, अभी तक हम सिर्फ time pass के लिए, या सिर्फ एक दूसरे से जुड़के, अपने विचारों को आदान परदान करने के लिए ही करते हैं, लेकिन social media, social media applications का use हम पैसे कमाने के लिए कैसे कर सकते हैं, कुछ earning करने के लिए कैसे कर सकते हैं, ये भी मैं अपने videos के माध्यम से आगे आपको बताऊंगा, उसके बाद, preparation of triple C exams, preparation of triple C exams, जैसे कि triple C आजकल सभी government sectors में, सभी नौकरियों में compulsory कर दिया गया है, चाहें वो किसी भी post के लिए हो, triple C exam qualify होना बहुती जरूरी है, हमारे बहुत सारे भाई बहन इसके exam किसी center के माध्यम से, या personally form भर के online देते भी हैं, बट बहुत से हमारे भाई बहन इसमें success नहीं हो पाते हैं, क्योंकि computer की knowledge उनको खुगा कम होती है, तो उनके लिए भी मैं triple C exams के कुछ papers के माध्यम से, उनको मैं जानकारी दूँगा, या कैसे तयारी करें triple C exam देने की, वो भी मैं आपको अपने वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, and not but not least, digital marketing, दोस्तों, digital marketing का इस्तेमाल आजकल बहुत ही ज्यादा प्रचलन में आ चुका है, जैसा कि आप किसी भी वीडियो या किसी भी website पे आप देखते होंगे, बहुत सारे कंपनियों की ads उनके प्रचार आपको देखते हैं, ये सारा digital marketing के तहत ही होता है, तो अगर आप कोई व्यापारी हैं, छोटी सी शौप चलाते हैं, या भविस्य में कोई business प्लान कर रहे हैं, तो digital marketing की जानकारी होना, मतलब अपने product, अपनी service को आप social media पे कैसे उसका प्रचार प्रसार कर सकें, क्योंकि आज कल ऐसा कोई भी बन्दा नहीं है, जिसके पास mobile नहीं है, और वो social media से जगा हुआ नहीं है, तो computer पे हर वक्त हर आदमी नहीं रह सकता है, online मगर mobile पे हर वक्त आदमी online रहता है, और कभी भी आप उसको अपने product, अपनी services के जानकारी, social media के platform के माध्यम से आप दे सकते हैं उसको, तो इस डिस्टल मार्केटिंग भविश्य में बहुत ही important है और होने वाला है, तो इसकी जानकारी भी मैं आपको वीडियो के माध्यम से दूंगा, तो दोस्तों अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो, आपके लिए कुछ useful हो, और अभी तक आपने subscribe button पर click ना किया ह तो कृपिया इस लाल आइकन यानि subscribe button जो लिखा होगा वीडियो के नीचे उस पे आप click करके मेरे चैनल को subscribe करें और एक उसके बाद एक छोटा सा घंटी का आपको आइकन परदर्शित होगा, उस bell icon को आप click करके मेरे जो अगले वीडियो की notification यानि सुचना है वो आप तक स youtube.com website या आपके mobile में जो एप होता है यूटूब का लाल रंका उस पे आप जाके quick techno solutions जो मेरा यूटूब चैनल का नाम है उसको भी आप directly सर्च करके मेरे यूटूब चैनल पे पहुंच सकते हैं इसका मैंने एक link भी नीचे आपको दे रखा है अपने चैनल का तो दोस्तों ये था मेरा एक छोटा सा वीडियो आशा करता हूँ कि आपको ये पसंद आया होगा आगे भविस में मैं आपको ये हाँ दोस्तों एक बात मैं आपको और बता दूं कि computer fundamental पे ये मेरा part 1 है चोकि वीडियो काफी बगा हो जाता है और upload करने में दिक्कत होती है इसलिए मैंने इसको दो part में बनाया है ये मेरा पहला part है computer fundamental का computer fundamental का जो second part है part 2 वो भी बहुत जल्दी मैं आपको शेयर करूंगा उसको देखके अभी पूरे computer fundamental की जानकारी घर बैठे आप free में ले सकते हैं धन्यवाद